नमस्कार, मैं प्रदीप चंद पांडे, आप मुझे सुन पा रहे हैं Bhartiya Basti के यूट्यूब चैनल पर। ऐसे लोग जो इंतज़ार कर रहे थे कि रेलगाड़ी चले, ट्रेन चले, वो अपने मंजिलों पर, अपने ज़िलों, अपने गांव तक पहुंच जाएं, उनके लिए एक अच्छी खबर आई है तीन मई लॉकडाउन के तारीख से पहले। कोरोना वायरस के चलते देश भर में लॉकडाउन जारी है। इस बीच सरकार ने प्रवासी मजदूरों के लिए ट्रेन चला दी है। पहली ट्रेन ने शुक्रवार को तेलंगाना के लिंगमपल्ली से हटिया तक झारखंड में 1200 प्रवासियों को ले जाने वाली पहली ट्रेन सुबह चार पचास बजे अपनी यात्रा शुरू की। 24 कोच की ट्रेन रात 11 बजे, आज रात 11 बजे झारखंड के हटिया पहुंचेगी। दिशा निर्देशों के अनुसार क्वारंटाइन समेत सभी प्रक्रिया का पालन किया जाएगा। यह अच्छी खबर ऐसे समय पर आई है जब ट्रेनें एक माह से अधिक समय से बंद हैं। उम्मीद की जानी चाहिए कि यह संख्या बढ़ेगी और ट्रेनों के द्वारा प्रवासी मजदूर या ऐसे ज़रूरतमंद लोग अपने गंतव्य तक पहुंच सकेंगे। लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे कि ट्रेनें चलें, वो अपनी मंजिलों तक पहुंचें, क्योंकि जहां वो रह रहे हैं, जिन स्थितियों में रह रहे हैं, वो अपने गांव, अपने मंजिलों की ओर जाना चाहते हैं। तो एक अच्छी खबर की शुरुआत लॉकडाउन पूरा होने से पहले ही हो चुकी है। उम्मीद की जानी चाहिए कि यह प्रयोग सफल रहा तो दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, पश्चिम बंगाल से भी ट्रेनें, स्पेशल ट्रेनें चलेंगी जो उन्हें अपने मंजिलों तक पहुंचा सकेंगी। खासकर बस्ती के जो लोग हैं, गोरखपुर के हैं, पूर्वांचल के हैं, सिद्धार्थनगर, संत कबीर नगर के हैं, फैजाबाद के हैं, उनके लिए भी अब मंजिलें बहुत दूर नहीं हैं, क्योंकि सरकार इस ओर विचार कर रही है कि प्रवासी मजदूरों को उनके गंतव्य स्थल तक पहुंचा दिया जाए। अब तक तैयारी ये थी कि कम दूरी के जगह पर बसों से लोगों को लाया जाए, लेकिन जहां लंबी दूरी है वहां ट्रेनों का प्रयोग होगा। और ये सुखद खबर है कि ट्रेनों से वो अपनी मंजिलों की ओर आसानी से पहुंच सकेंगे। बेसब्री से हमें सुनते रहिए कि और ट्रेनें सरकार कब चलाने जा रही है। धन्यवाद।